नमस्कार दोस्तों, मैं शांति भूषण चौहान यूट्यूब गाजीपुर लवरी का ही चैनल में आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। दोस्तों मैं आज आपको बताने जा रहा हूं आलू के विषय में दोस्तों कि आलू किस प्रकार फ़ायदेमंद है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको आलू खेती दिखा दे रहा हूं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये आलू खेती है, ये आलू के पत्ते हैं दोस्तों। और ये आलू कैसे पैदा होता है दोस्तों आप लोग को मैं दिखा दे रहा हूँ। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये ये दोस्तों ये लगा हुआ है आलू, ढेर सारा आलू लगा है। तो इसका तो आप लोग जानते ही कैसे पैदा होता है। तो दोस्तों मैं आपको आलू के विषय में बताऊंगा कि आलू किस प्रकार हमारे स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है। आप लोग जानते हैं दोस्तों आलू में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा मिलती है, लेकिन दोस्तों और क्या इसके प्रयोग हैं, कैसे इसको यूज़ किया जा सकता है दोस्तों। तो सबसे पहले जिन लोगों के पेट में जलन की शिकायत हो, जैसे उन लोग का पेट में बराबर जलन हो, होती रहती है, तो उन लोग को नियमितः दोस्तों सुबह खाली पेट आलू के जूस को पीना है। आलू का जूस का तात्पर्य दोस्तों आलू का जो रस होता है, जैसे आप उसको आलू को लुगदी बना के दोस्तों किसी कपड़े के माध्यम से उसके रस को छान लीजिएगा दोस्तों। उस रस को छानने के उपरांत दोस्तों आप इसको पीजिएगा, जिससे आपके पेट में जलन की समस्याएं रहेगी उसको दूर कर देगा। इसके साथ साथ दोस्तों आप लोग सुबह का भोजन करते हैं, सुबह का नाश्ता करते हैं दोस्तों। नाश्ता करने से पहले जो लोग इसका रस पीते हैं दोस्तों, उन लोग को, उन लोग के पास मोटापा नहीं आता है। इसका कारण है दोस्तों, सुबह सुबह अब जब आदमी खाली पेट होता है दोस्तों तो कोई भोजन कर लेता है, चाहे चाहे कुछ भी कर लेता है, तो उसका शरीर भारी हो जाता है दोस्तों, उसका पेट भारी हो जाता है। पेट भारी होने के साथ साथ दोस्तों उसका मन भी भारी हो जाता है। अगर आप कोई भी लिक्विड वाला चीज़ पीते हैं दोस्तों आपका मन शीतल रहता है। बशर्ते दोस्तों उस लिक्विड में विटामिन्स होना चाहिए, मिनरल्स होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स होना चाहिए दोस्तों। जिन लोगों को, जिन लोगों को मोटापा का शिकायत ज़्यादा है, जो लोग मोटे हो रहे हैं, तो उन लोग से दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर वो सुबह नाश्ता करते हैं, नाश्ता करने से पहले दोस्तों उन लोग को आलू ले लेना है। आलू के रस को, आलू के जूस को दोस्तों आधा गिलास, कम से कम आधा गिलास हो दोस्तों, आधा गिलास उसका रस निकाल के सुबह पिएँ। उन लोगों का जो मोटापा है दोस्तों धीरे धीरे कम हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसका जो रस हो ये हमारे फैट पे, जो हमारी चर्बी दोस्तों, चर्बी होती है दोस्तों, उसके विपरीत काम करता है। उस पर केमिकल अभिक्रिया करके दोस्तों उसके लिक्विड को, जो फैट वाला लिक्विड है दोस्तों, उसको बर्न करने का काम करता है। उसको जला के दोस्तों धीरे धीरे उसको बाहर निकाल देता है, आपको पता भी नहीं चलता है दोस्तों। और आपका जो है कि, कि कितने लोग होते हैं आपको अपना जो है कि फ़ैट कम करने के लिए भोजन कम कर देते हैं, तमाम प्रकार की समस्याएं करते हैं जिनसे वीक हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं। दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, आप जो खाते पीते हैं इसी तरह खाते रहिए दोस्तों। बशर्ते मॉर्निंग में जब भी आप उठते हैं, ब्रश करने के बाद दोस्तों आपको आधा ग्लास आलू का रस पीना है, जिससे आपका मोटापा दूर हो जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों, मैंने आपको बताया कि ये आपके पेट में जलन को भी दूर करता है। अगर जिन लोगों को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो, ज़्यादा खाना खा लिए हो या कुछ भी प्रॉब्लम हो गया हो या मसालेदार खाना खा लिए हो दोस्तों, उन लोगों के अगर पेट में दोस्तों गैस बन जाती है, कभी पार्टी में जाते हैं, कहीं कहीं भी घूमने जाते हैं, पेट में गैस बन जाती है दोस्तों, अगर आपको कहीं आलू दिखे, आलू आप ख़रीद के दोस्तों उसका जूस बना के पी लीजिए दोस्तों, और पीने से आपका एसिडिटी तुरंत दूर हो जाएगी दोस्तों। आपको कोई भी इनो चाहे कोई भी ऐसा चीज़ रसायन नहीं लेना पड़ेगा दोस्तों जिससे आपको परेशानी हो। आपको आलू ही आपके फ़ायदेमंद स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। आलू का रस ही दोस्तों, आलू का रस आपका एसिडिटी को मात्र चुटकी में ख़त्म कर देगा दोस्तों, तो बशर्ते आपको उसका रस लेना है। मैंने आपको बताया दोस्तों ये सुबह खाली पेट कितने फ़ायदेमंद, अगर आप, अगर आपके पेट में जलन होगा दोस्तों, अगर आपके पेट में दोस्तों एसिडिटी हो गया होगा दोस्तों, अगर आप मोटापे के शिकार हो गए होंगे दोस्तों, उस कंडीशन में आलू बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो आप नियमित इसका आलू का प्रयोग करें दोस्तों। इसके साथ साथ दोस्तों आलू को आप लोग जानते ही हैं दोस्तों कि आलू में भारी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स मिलता है। आलू को दोस्तों व्रत वाले भी लोग यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं, बिना व्रत वाले भी लोग यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। जो लोग व्रत भुगते हैं वो लोग भी आलू ले सकते हैं, जो लोग नहीं भुगते हैं वो लोग भी आलू ले सकते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए खेती है दोस्तों, ये आलू की खेती लगा हुआ है। अभी इसका टाइम नहीं हुआ दोस्तों, मैं इसके आलू को निकाल के दिखाता आप लोग को। कोई बात नहीं दोस्तों, मैं नहीं निकाल के दिखा पा रहा हूँ आप लोग को, बहुत छोटा छोटा है दोस्तों, इसलिए नहीं मैं इसको खोद रहा हूँ। तो मैं इसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ दोस्तों, और इसकी खेती को भी आप लोग देख लीजिए। कार्बोहाइड्रेट दोस्तों हमारे शरीर को तुरंत ऊर्जावान काम, ऊर्जावान करने का काम करता है। जैसे ही आप दोस्तों आप कार्बोहाइड्रेट इसका जूस लेते हैं, आपका शरीर तरोताज़ा हो जाएगी दोस्तों। तरोताज़ा के साथ साथ दोस्तों आपके जो दिमाग है दोस्तों उस पर ऑक्सीजन की मात्रा भरपूर मात्रा में मिलने लगेगी, जिससे आपका दिमाग फ्रेश हो जाएगा दोस्तों। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, प्रेशर की वजह से ज़्यादा ओवरलोड काम करने की वजह से दोस्तों दिमाग जो है भारी हो जाता है। उस कंडीशन में आप आलू का रस पीते हैं दोस्तों तो आपका दिमाग शांत हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, और आपको जो है जो कार्बोहाइड्रेट्स आपके शरीर से निकला होगा दोस्तों उसका पूर्ति कर देगा। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, आप लोग आते हैं धूप से निकल के घूमने आते हैं, नमक लेते हैं, ये लेते हैं, वो लेते हैं। दोस्तों आलू इतना बेटर चीज़ है आपके स्वास्थ्य के लिए। लेकिन दोस्तों जो लोग समस्या होंगे, शुगर के पेशेंट हो गए, जो लोग डायबिटीज़ से परेशान हो गए दोस्तों, उन लोग के लिए बहुत ही हानिकारक है आलू का रस। और आलू का प्रयोग न करें तो बहुत ही बेटर है दोस्तों, क्योंकि आलू में शर्करा की मात्रा होती है दोस्तों, इसको सुक्रोज बोला जाता है, सुक्रोज होती है। सुक्रोज के साथ साथ मैंने आपको बताया कार्बोहाइड्रेट जिसको ग्लूकोज बोला जाता है दोस्तों, एक तरफ फ़ायदा करेगा दोस्तों, एक तरफ नुकसान करेगा। तो जो लोग डायबिटीज़ से परेशान होंगे दोस्तों, उन लोग से मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो आलू का सेवन न करें, क्योंकि आलू उनके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है दोस्तों। <clears throat> तो जैसे आप लोग दोस्तों ये ये चीज़ आप लोग देखा, ये आलू का खेती है और मैंने आपको इसके रस के बारे में बताया। तो दोस्तों मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और जो नए यूजर मेरा चैनल देख रहे हैं दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद, धन्यवाद।